तो हेलो दोस्तों, मेरे भाई लोग कैसे हो यार? उम्मीद करता हूँ भाई सभी लोग अच्छे होंगे और आप सभी लोगों की दुआओं से मैं भी काफ़ी अच्छा हूँ। तो मेरा नाम है संदीप और चैनल का नाम तो आप लोगों को मालूम है, Vivansh Fitness. तो आज होली की बहुत बहुत शुभकामनाएं आप लोगों को। साथ में एक बेहतरीन टॉपिक लाया हूँ और टॉपिक भी ऐसा है कि बहुत लोग जान के भी इस चीज़ को कि ये जानते हैं कि ये गलत है, लेकिन तब भी वो चीज़ें दोहराते हैं, है ना। एक सोच बनी हुई है जो पुराने टाइम से चलती हुई आ रही है, जो मेरे टाइम से चलती आ रही है कि भैया supporter को पहनना ज़रूरी है कि नहीं है। तो मैं जब Workout करता था तो हम लोगों के गुरुजी बोला करते थे कि भाई supporter पहनना ही पहनना है। कुछ कुछ चीज़ें उस टाइम पे आ, सही भी थी और गलत भी थी। और ये बोलते थे कि supporter अगर नहीं पहनोगे तो Gym मत आना। क्यों? तो उनसे पूछते थे तो वो ये बताते थे कि आपके टेस्टिकल जो गोटे हैं उसमें पानी भर जाता है या वो बड़े हो जाते हैं या हर्निया की प्रॉब्लम आ जाती है। तो ये बहुत पहले से चलते हुए आ रहा है, लेकिन समय के साथ साथ जब थोड़ा सा आप लोगों को, हम लोगों को थोड़ा सा समझ में आया कि भाई ऐसा ये चीज़ नहीं है, बिना supporter पहन के भी हम Workout कर सकते हैं। तो बहुत टाइम से मैंने छः या सात सालों से मैंने supporter पहनना छोड़ दिया है और बिना supporter के ही Workout करता हूँ, क्योंकि आप लोगों को मालूम है कि मैं वही चीज़ इस चैनल पे ला लेके आता हूँ जो मैंने खुद यूज़ किया हो, है ना। तो supporter इतना कोई ज़रूरी नहीं है आपको पहनना। अगर आपके टेस्टिकल वैसे ही कमज़ोर है तो वैसे ही भाई पानी भर जाएगा साइकिल चलाते चलाते या अलग एक्टिविटीज़ में दौड़ते भागते, है ना। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, बना नहीं है कि आप Gym में जाओ और supporter आप पहनो ही पहनो। ये कौन गलती करता है? चलो हम, हमारे टाइम तो पहले था तो उस टाइम इतना नेट वगैरह नहीं था तो पता नहीं था, लेकिन आजकल के टाइम में इस इस टॉपिक के ऊपर बहुत से वीडियो बन चुके हैं। लेकिन बच्चे लोग वही गलती करते हैं कि सर आ, हम supporter पहने पहना नहीं है मैंने, मैं Workout नहीं कर सकता हूँ। तो मैं थोड़ा सा उन लोगों को इस चीज़ों को समझा के बताता हूँ कि भाई देखो, सबसे बड़ी बात तो लोग ये भी कहते हैं कि भाई अगर आप अगर supporter नहीं पहनोगे और Gym में Workout करोगे तो पानी वानी तो भरेगा ही भरेगा, साथ में आपकी जब शादी होगी तो आप बाप नहीं बन पाओगे। तो मतलब कितना वो है यार। भाई मैं जीता जाता सबूत हूँ आप लोगों के सामने, है ना। बच्चे बहुत, दो तीन है मेरे, दो बच्चे हैं मेरे। तो ऐसा कुछ नहीं है। और आपको अगर ऐसा लगता है कि भैया हाँ अगर हमको supporter पहनना ही पहनना है तो आप एक वी शेप अभी जो आपका जो अंडरवेयर होता है, अच्छे ब्रांडेड अंडरवेयर ले लो, तो उसमें भी आपको वैसे supporter फीलिंग आएगी। लेकिन वो supporter बिल्कुल भी मत लो जो मार्केट में मिलता है, है ना। उससे देखो आ, होता कुछ नहीं है, एक तो दिमाग में थोड़ा सा वो हो जाता है कि हाँ भैया हमने supporter पहना है, लेकिन उसके पहनने से कुछ नुकसान भी है। देखो क्या होता है कि जब भी हम वो supporter पहनते हैं तो वो जब नया नया रहता है तो बहुत टाइट रहता है। वो टाइट होने की वजह से क्या हो जाता है कि जो टेस्टिकल रहते हैं वो बहुत दब जाते हैं हमारे, है ना। जब दब जाते हैं तो उसमें क्या हो जाता है, कभी कभार वो पहनते पहनते वो अनबैलेंस हो जाते हैं, मतलब एक बड़ा एक छोटा भी हो सकता है। ऐसा मैंने देखा है, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैंने देखा है और लोगों से मैंने सुना है, इसीलिए मैं आप लोगों को ये बता रहा हूँ। तो मैंने एक आपको ऑप्शन भी दे दिया है, देखो इतना supporter इतना पहनना कोई ज़रूरी नहीं है, है ना। आप नॉर्मल भी Workout करते हो, अगर आपको लगता है कि भैया हाँ मुझको supporter पहनना है पहनना, तो एक अच्छा ब्रांड का एक अंडरवेयर ले लो जिसे आप यूज़ कर सकते हो, वी शेप हो। तो आप लोगों को ये मैंने बता दिया कि भाई पहनना क्यों ज़रूरी नहीं है। अगर आप पहनना ही है तो उसके भी मैंने एक चीज़ बता दिया कि अंडरवेयर एक अच्छा ब्रांड का ले लो, वी शेप, तो आपको यूज़ कर सकते हो। बाकी आप नहीं पहनोगे तो ही अच्छा रहेगा, बाकी आप लोगों की मर्ज़ी है, है ना। तो ये आप लोगों को मिथ थोड़ा समझ में आ गया होगा जो मैंने आप लोगों को बताया है। और बाकी और कुछ पूछना हो तो भाई कमेंट्स ज़रूर करना, और शॉर्ट वीडियो चैनल पर डाल रहा हूँ तो प्लीज़ उसको भी देखा करो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।